हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो पर। दोस्तों, जैसे कि आप लोग zee bangla sa re ga ma pa में ऑडिशन देते हैं, उससे पहले क्या होता है कि आपको दिक्कतें आती है कुछ, जैसे कि आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना पड़ता है, उसमें आपको कन्फ्यूज़न होता है कि उसमें क्या भरे क्या नहीं भरे। वही उसी इसी वीडियो में मैं आज आप लोग को क्लियर करूंगा कि आप लोग को किस किस तरह से फॉर्म फिलअप करना है और आपका थोड़ा सा भी डाउट नहीं रहेगा इस वीडियो को देखने के बाद। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और मेरे चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि इस तरह की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना कुछ देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपको आप लोग को एक फॉर्म मिलता है, zee bangla sa re ga ma pa का फॉर्म मिलता है, ठीक है। उसके बाद आपके मन में क्वेश्चन आता है कि कैसे भरे कैसे नहीं, अगर गलती हो जाएगा तो। अगर देखिए गलती होता है तो फिर आपका रिजेक्शन रिजेक्ट वही होता है ना, क्योंकि उससे ही आपका अगर सिलेक्ट होता है उनसे कांटेक्ट किया जाता है, ईमेल से कांटेक्ट किया जाता है, इस तरह से कांटेक्ट किया जाता है, तभी आपका जो है होता है। तो इस जैसे कि पहले ऑप्शन आपका रहता है, ठीक है, आप तो फॉर्म आपके पास होगा तो <clears throat> जैसे कि आपके पास फॉर्म होगा तो आप लोग देख पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट पहले रास्ता रहता है, एट फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट रहता है, ठीक है। आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आप वहाँ पे डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, जो रजिस्ट्रेशन नंबर था है वो आपको पहले ही दिया था, दे दिया जाएगा, ठीक है, पहले ही यहाँ पे मिल जाएगा आपको रजिस्ट्रेशन नंबर। उसके बाद यहाँ पे दूसरा नंबर, तीसरा नंबर पर पूछेगा आपको सिंगिंग बैकग्राउंड, आप आपका सिंगिंग बैकग्राउंड क्या है, आप सिंगिंग मतलब कहाँ सीख रहे हैं या फिर क्या कर रहे हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है। अगर आ, कोई आपको गाना बजाना करते हैं, आपके फादर हैं या फिर कुछ, या फिर आ, आप ऐसा लिख सकते हैं, इतना कन्फ्यूज़न छोड़िए, आपको मैं बता रहा हूँ only I am learning Indian classical music. अगर आप लोग म्यूज़िक सीख रहे हैं, ठीक है, I am learning Indian classical music इस तरह से लिखते हैं, लिख सकते हैं। अगर आप लोग वेस्टर्न म्यूजिक सीख रहे हैं तो वेस्टर्न म्यूजिक लिख सकते हैं। इस तरह से आप लोग को एक दिखा देना है कि मैं म्यूजिक सीख रहा हूँ, ठीक है। अगर सीख रहे हैं तो ठीक है, और अगर नहीं सीख रहे हैं तो यहाँ पे सिंगिंग बैकग्राउंड लिख दीजिएगा, आ, आ, मैं नहीं सीख रहा हूँ, या फिर इस तरह से आपको कुछ यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि सीख ही रहा हूँ मैं, सिंगिंग सीख रहा हूँ, यही आप लोग लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो लोग को इम्प्रेशन भी अच्छा पड़ेगा वहाँ पे, ठीक है। तो आप लोग लिख सकते हैं यहाँ पे I am learning Indian classical music, कहाँ सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं, वो भी आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उतना कुछ झमेला नहीं है आपका, यहाँ पे नाम खाली आपका लिखना है, पूरा जो नाम है आपका वो लिख देना है। यहाँ पे एड्रेस, जो आपका एड्रेस जहाँ से भी आप रहते हैं, एट प्लस पोस्ट, इस तरह से आप लोग को एड्रेस दे दीजिएगा यहाँ पे। और यहाँ पे फ़ोन नंबर, फ़ोन नंबर बोला है और मोबाइल नंबर बोला है, ठीक है। तो आप यहाँ पे दोनों में फ़ोन मोबाइल नंबर पे आप लोग मोबाइल नंबर दे दे सकते हैं, अपना जो करेक्ट नंबर है आपका जो कॉलिंग लगता है, ठीक है, वही नंबर आप लोग दीजिएगा, क्योंकि वो लोग अगर कांटेक्ट करना रहेगा, अगर आप लोगों का सिलेक्शन होता है तो कांटेक्ट करेंगे तो आपके वो उस कॉन्टैक्ट नंबर से करेंगे, ठीक है। इसलिए आपको सही कॉन्टैक्ट नंबर भरना है और डर के मारे नहीं भरना है कि मेरा ऑडिशन में क्या होगा, हम भर नहीं सक रहे हैं, गलत गलत मत भर दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो आपको मैसेज नहीं आएगा।
उसके बाद चलिए यहाँ पे ईमेल आईडी भी मांगा है, ईमेल आईडी आप लोग मत छोड़िएगा, ठीक है। ईमेल आईडी बहुत ही ज़रूरी होता है, अगर आप लोग का ईमेल आईडी नहीं है तो आप लोग बना लीजिएगा। और ईमेल आईडी ज़रूर से ज़रूर अच्छे से अच्छे अच्छे से अच्छा भरिएगा और सही बिल्कुल भरिएगा, ठीक है, क्योंकि वो लोग ईमेल पे भी आप लोग को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मोबाइल मोबाइल से भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट से भी कर सकते हैं या फिर ईमेल से भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद चलिए जेंडर है, जेंडर में आपको मेल है कि आप फीमेल है वो भरना है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे date of birth correct correct देना है, गलती नहीं देना है। जो सर्टिफिकेट में आपका है वही आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देना है। जो आपका होता है ना सबका, किसी का कि एक original date birth date of birth होता है, मतलब क्या होता है कि एक मतलब चेंज हो जाता है ना, जो कभी भी कहीं पे, जैसे कि मेरा ही चेंज हुआ है, तो इस तरह से जो सर्टिफिकेट में रहेगा वही आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। उसके बाद आपको एज करेक्ट करेक्ट एज भरना है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आप कहाँ तक पढ़े हैं वो देना है। अगर आप लोग ग्रेजुएशन किए तो ग्रेजुएट लिख सकते हैं, अगर आप लोग इंटर किए तो इंटर ट्वेल्थ लिख सकते हैं। तो इस तरह से कुछ आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसमें कुछ भी दिक्कत वाली चीज़ नहीं। और बहुत कोई बोलेगा कि ये सिंपल चीज़ है, सिंपल चीज़ में वीडियो बना रहा है, तो सिंपल चीज़ ही कभी-कभी लोगों को हार्ड लगने लगता है, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया। और I hope दोस्तों इस वीडियो, ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और आपको अगर वीडियोस वगैरह भेजना है, मतलब मैंने एक चैनल बनाया है, उस चैनल पे अगर आप लोग को वीडियो अपलोड करना है तो आप लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। उसमें मैं आप लोग को मतलब रिप्लाई करता हूँ, उसमें आप लोग को मुझे फॉलो ये करके वीडियो वगैरह भेज के अगर मुझे अच्छा लगेगा, वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो ही मैं अपलोड करूँगा उस चैनल पर। और वो चैनल आप लोग के लिए ही मैं बनाया हूँ ताकि आप लोग भी ग्रो हो सके, साथ साथ में हम भी ग्रो हो सके, आप लोग भी ग्रो हो सके, सब एक ही साथ सिंगर बने। तो इसलिए इस थॉट को मैंने आगे बढ़ाया है। तो I hope आप लोग को अच्छा लगेगा। आज के लिए, आज के वीडियो, आज की इस वीडियो में इतना ही। चलिए, thank you, धन्यवाद।